अब जिसे आप में बदाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में चार्ट बनाने के लिए हमें चाहिए अबलेवे आलू जिससे चोटों में काट लिया है कुछ अनार के दने वाटरमेलन पनीड ऐसे क्यूब्स में कटा हुआ ओरेंज अखरोट, बदाम, किश्मिश, गरी ऐसे कटी हुई, पिस्टा और काजू, यह सेंदा नमक है, पिर्सी हुई काली मिर्च है और एक नीमबू, आप फ्रूट्स में कुछ भी ले सकते हैं, कीवी, पाइनैपल, जो भी आपको पसंद हो आप ले सकते हैं, और ड्राइ फ्रूट में भी आप मूंफली भी ले सकते हैं, या जो आपको पसंद हो आप ले सकते हैं, अब हम लेंगे कडाई, उसमें लेंगे एक चमश्देसी गी, उसमें डालेंगे पहले बदाम, फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखनी है, हाई नहीं करनी, बूनना है, इसमें डाल देंगे दोडाला नहीं है और फ्लेम भी एकदम अच्सलो ही रखनी है दो से तीन मिनित हम अच्छे से भून लेंगे और सबसे एंड में डालेंगे, हम किशमिश्य किशमिश को आधा नहीं भूनना, इसलि आधा प शक्रा ञ्मक फिक होई कालिमेच, फ्लेम को हम ओफ कर्देंगे औ अब हम इसे बोल में ट्रांसफर कर देंगे इसे èn गड़ाई में थोड़ा घी डालेगे वर मीडियम फ्लेम पर गरम गरम लेंगे और यो वर बईwegimana इसे अलर्ट-पवे ऊचछे दो कर लेंगे देखिए आलू फ्राइ हो गए हम इसे निकाल लेंगे और पनीर को भी हम इसी तरीके से फ्राइ कर लेंगे देखिए पनीर भी फ्राइ हो गया है इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं अब हमारा ड्राइफूट रेडी है, पनीर रेडी है, आलू भी रेडी है, अब हम चाट बनाते हैं अब हम लेंगे एक बोल, उसमें डालेंगे कटा हुआ एपल, कटे हुए बनाना, कटा हुआ वाटरमेलन, थोड़ा सा ओरेंज, थोड़े अनार की दाने और जो हमने पनीर फ्राइए किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे और जो हमने आलू फ्राइए किये थे वो भी हम इसमें डाल देंगे आप fruits कुछ भी ले सकते हैं इसमें, जो हमने dry fruit ready किया था, fry करके वो भी हम इसमें डाल देंगे यह देखें, dry fruit जो हमने ready किया था, इसे आप store करके भी रख सकते हैं, कि जब भी चाट बनानी हो, आप उपर से इसे डाल लें यह खराब नहीं होता क्योंकि हमने इसे fry कर लिया है अच्छे से, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा सेंदा नमक और थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च, आप इसे अगर बिना ब्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं इसमें डाल देंगे आधा नीमबू का रस और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप इसमें ड्राइफूट कम भी डाल सकते हैं ज्यादा भी डाल सकते हैं फ्रूट्स भी अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हैं यह आपके टेस्ट पर डेपैंड करता है वैसे इसमें क हम इस तरीके से fruits को organize कर देंगे तो यह देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी easy हो जाता इसे यह देखिए fruit chart देखने में कितनी प्यारी लग रही है ऐसे इसी तरीके से हम सारी toothpick ready कर लेंगे और उपर से अनार के दाने डालके हम इसे serve कर देंगे हमारी शाही चार्ट serve करने के लिए बिलकुल ready है आप इसे ठंडा करके भी serve कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और हां घंटे का बटन दवाना ना भूलें बाई फ्रेंड्स मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में